असलाम लेकूम आज के जो हमारा लिगल लिक्चर है वो है डिफरेंस बिट्विन एडमिशन और कनफेशन आज हम देख रहे हैं कि कनफेशन और अडमिशन के दरिमान क्या फार्क होता है अडमिशन क्या होती है और कनफेशन क्या होता है देखे दूनों अगर हम कर तीस से लेकर 36 है कानून इशादत ला नैंटी एटी फॉर का और वो बियां जो जुर्म के कबूल के बारे में हो वो कनफेशन कहलाता है और उसके लिए आर्टिकल है 37 से लेकर 43 है कानून इशादत आर्डिनिस नैंटी एटी फॉर का अब देखें क्रॉस रिफरेंस के देखें जो एड्मिशन होता है वो ज्याद़ातार सीविल ट्रॉंजेक्शन में होता है अंडर आर्टिकल है 31 कानून इशादत का और जो कनफेशन की बात करते है ये बियान मुल्गर आम तोपर क्रिमिनल प्रोसीडिंग में करता है अब अगर बात करते हैं अगर बात करते admission की एक proof होता है conclusive proof होता conclusive proof ये नहीं होता अगर हम admission की बात करते है ये admission का एक पूरा conclusive proof नहीं होता अगर हम बात करें confession की तो ये एक रजाकाराना हो तो माना जाता है otherwise उसको नहीं माना जाता अगर हम admission की बात admission जो हुकुक पैदा करता है जबके confession यह जर्म की मुझूदगी को जहर करता है यह जर्म हुआ है और इसने जर्म किया है और जो admission होता है यह रजा कराना इसका होना जरूरी नहीं है जबके confession का रजा कराना होना बहुत जरूरी है अधर वो admission नहीं कहलाएगा अब अगर बात करते हैं एडमिशन की एडमिशन होता है ये कनफेशन ट्रीट नहीं होता और अगर हम बात करते हैं कनफेशन की तो इसकी दो एकसाम होते हैं कनफेशन की एक जूडिशल कनफेशन एक एक एक्स्ट्रा जूडिशल कनफेशन अगर हम बात करते हैं एडमिशन की आज डिसकस किया इस लीगल लेक्टर में बिट्विन दे एड़िशन एंड केंफेशन दिस वास्टूड़ लेक्टर और इसके साथ हमें इजाज़ दी आपको कोई भी क्वेश्चन हो तो आप हमें प्लीज यू कन इमेल अस या फिर हमें आप वैस मैसेज कर सकते प्लीज हमारे वीवर्स हैं वो डिरेक्ट टाइम देखते हैं नवक देते हैं काल करना शुरू कर देते हम आप से यह रिक्वेस्ट करते हैं आप हमें काल नहीं करें हमें वैस मेसेज करें या फिर आप टेक्स मेसेज कर सकते हैं या इमेल भी कर सकते हैं जूए हम आपकी क्वेरी का जवाब जरूर देंगे इसके साथ मुझे इजाज़ा दे हैव अनाज़ डे अलाफिस